दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे Dream11 ECC T ten series की, जो आज के दिन का फिफ्थ मैच खेला जाएगा इंग्लैंड 11 वर्सेस स्पेन के दरमियान में। दोस्तों इस मैच का पूरी डिटेल से हम लोग बात करने वाले हैं और आपको बताएंगे कि इंग्लैंड 11 और स्पेन की टीम ने अभी तक इस सीरीज के कितने मैचेस खेले हैं, कितने मैचेस इंग्लैंड 11 की टीम ने विन करा है, कितने मैचेस स्पेन की टीम विन करते हुए आ रहे हैं। दोस्तों आपको बताएंगे इस सीरीज के खेले गए मैचेस में कौन से खिलाड़ी दोस्तों लगातार यहाँ पे ओपन कर रहे हैं, कौन से खिलाड़ी फर्स्ट ऑन पे खेलते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों अभी तक देखोगे इंग्लैंड 11 के टीम ने दोस्तों यहाँ पे 10 मैचेस खेल चुके हैं, 10 मैचेस का स्टेट्स आपके सामने है। और वहीं अगर बात करेंगे दोस्तों इस यहाँ पे नेक्स्ट टीम यानी कि यहाँ पे स्पेन की टीम के बारे में, तो स्पेन की टीम की बात करेंगे दोस्तों इन्होंने भी अभी तक 10 मैचेस खेल चुके हैं, लेकिन एक मैच और यहाँ पे आज खेला है, इसका भी स्टेट्स मैं आपको दूंगा इस वीडियो के अंदर कि इस मैच में कौन से खिलाड़ी ने किस ऑर्डर पर खेलते हुए नजर आए हैं, यानी कि सारे इंपॉर्टेंट अपडेट मिल जाएगा इस मैच से रिलेटेड। तो अगर आप इस मैच में एक बेहतरीन टीम तैयार करना चाहते हैं दोस्तों तो इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक देखना, ताकि इस मैच से रिलेटेड आपको सारी इंपॉर्टेंट जानकारी मिल पाए और आप एक बेहतरीन टीम बना पाओ। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा इस पर आप क्लिक कर दें। जैसे आप इसमें क्लिक करोगे बेल आइकन का यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑल का ऑप्शन आएगा, इसको आप सेलेक्ट कर लें। इससे क्या होगा दोस्तों कि आने वाले मैचेस का वीडियो मैं जैसे अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन पहुंचेगा और सारे मैचेस की जानकारी आपको मिल पाएगा। और दोस्तों अगर स्टेट्स पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करता है दोस्तों, तो एक लाइक जरूर कर देना। और सबसे जरूरी बात है कि आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना चाहिए। यहाँ पे आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा, जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों बाईस हज़ार से भी ज़्यादा यूजर ने ज्वाइन कर लिया है और बिल्कुल फ्री ग्रुप है। देखो मैं इस वीडियो के अंदर सारे खिलाड़ियों का जानकारी दूंगा, साथ ही साथ एक टीम तैयार करेंगे जो 95% सेम टीम रहता है हमारी फाइनल टीम का। फिर भी एक से दो खिलाड़ी अगर चेंज होता है लाइनअप आने के बाद तो वही टीम आपको बिल्कुल फ्री में आपको यहाँ पे गैस अपडेट करके दे दिया जाता है। तो काफ़ी यूजर ने ज्वाइन कर लिया, बिल्कुल फ्री है, तो आपको भी ज्वाइन कर लेना चाहिए दोस्तों। इसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में भी मिल जाएगा। तो दो जगह लिंक मैंने आपको शेयर कर दिया है, कहीं पर भी क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो I hope आपने ज्वाइन कर लिया होगा। तो चलिए स्टेट्स की ओर आगे बढ़ते हैं। दोस्तों शुरुआत करेंगे सबसे पहले इंग्लैंड 11 क्रिकेट टीम से, जो कि अभी तक इस सीरीज के देखोगे तो ग्रुप ए के मैच में अगर आप देखेंगे फ्रेंड्स तो 9 मैचेस कंप्लीट खेल चुके हैं, हालांकि एक मैच नहीं हुआ था। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एक ही मैच लॉस किया है दोस्तों, और बाकी के अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे 8 मैचेस विन करते हुए आ रहे हैं। देखो काफी स्ट्रॉन्ग टीम है। लेकिन वहीं अगर बात करेंगे स्पेन की टीम के बारे में तो स्पेन की टीम ने दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं काफी बढ़िया काफी स्ट्रॉन्ग टीम ये भी है, और अभी तक दस मैचेस खेले हैं, जिसमें से देखेंगे तो दोस्तों यहाँ पे चार मैचेस लॉस की हैं जो ग्रुप ए और बी का मैच था दोस्तों। लेकिन आज के दिन की बात करेंगे दोस्तों नीदरलैंड के खिलाफ ये मैच हुआ था और बहुत बुरी तरीके से यहाँ पे स्पेन के टीम ने लॉस करा था। देख सकते हैं दोस्तों 38 रन तक ही चेस कर सका था, पूरी टीम ऑल आउट हो गया। चलिए अब यहाँ पे देखते हैं कि कौन से खिलाड़ी किस ऑर्डर पे खेल रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे इंग्लैंड इलेवन की टीम से शुरुआत करेंगे। देखो यहाँ पे जो ओपन करते हुए नजर आएंगे दोस्तों यहाँ हैरिसन वर्ड जो कि टीम के ओपनर बल्लेबाज है। पहले यहाँ पे अगर आप देखो कि दस मैच में इन्होंने ओपन करा है दोस्तों, और 212 रन अभी तक टोटल स्कोर कर चुका है इन्होंने। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए बेटर रहेगा और काफी लोग पसंद भी कर रहे हैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए, सही भी है क्योंकि टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, अच्छे फॉर्म पे चल रहे हैं, तो इनको अपने टीम में ट्राई करना जरूरी रहेगा। कैप्टनसी के लिए भी आप ले सकते हैं दोस्तों। बाकी डेन की बात करेंगे तो, तो ये भी यहाँ पे टोटल देखोगे तो यहाँ पे टू सिक्सटी रन स्कोर कर दिया है और यहाँ पे ओपनर बल्लेबाज है दोस्तों, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, बहुत ही हार्ड हिटर बल्लेबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं। तो इन दोनों स्टार्टिंग के जो यहाँ पे ओपनर बल्लेबाज है अपने टीम अपने टीम में जरूर ट्राई करना। बाकी फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए दिखेंगे एलेक्स, जो कि टीम का फर्स्ट राउंड का बल्लेबाज है, एक सौ बहत्तर रन उन्होंने स्कोर करा अभी तक इस सीरीज में। और टॉम की बात करें सेकंड राउंड का बल्लेबाज है, 131 रन उन्होंने स्कोर करा, ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों। स्टार्टिंग के चार खिलाड़ी मोस्ट एंड हाई इंपॉर्टेंट विकल्प रहने वाले हैं आपकी टीम में होना। बाकी इनके बारे में बात किया जाए, देखो लेट बैटिंग कर रहे हैं, इनको ड्रॉप करेंगे। एंडी की बात करेंगे रेस्टोरेंट के बारे में, जो कि अभी तक टोटल देखोगे तो एक सौ बारह रन स्कोर करा है, पांच विकेट निकाले, फोर्थ राउंड पर खेलते हुए दिखेंगे। मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन है और यहाँ पे अच्छी बात यह है कि बॉलिंग भी करते हुए नजर आ रहे हैं दोस्तों, तो इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हो, जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे सकता है। बाकी इनके बारे में बात रिच के बारे में, जो कि दोस्तों अभी तक देखेंगे तो नौ विकेट निकाला है अभी तक। ये बॉलिंग बहुत ही शानदार कर रहे हैं, दो बार कंफर्म बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे, तो एज ए बॉलर जरूर ट्राई करना है इनको। जमन की बात करेंगे तो सात विकेट इन्होंने निकाला है, ये भी एज ए बॉलर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। इवन वुड्स की बात करेंगे तो टोटल अभी तक इस सीरीज में नौ रन बना के चार विकेट चटकाए दोस्तों। सेम की बात करेंगे, देखो ये काफी बढ़िया गेंदबाज है, लोग काफी ज्यादा उनको वाइस कैप्टनसी के लिए पसंद कर रहे हैं, बिल्कुल सही भी है। चौदह विकेट इन्होंने निकाले अभी तक इस सीरीज के खेले गए नौ मैचेस में, काफी बढ़िया गेंदबाज है। डेथ ओवर पर भी बॉलिंग करते हुए देखेंगे, इंपॉर्टेंट यहाँ पे बॉलर ले सकते हैं। बाकी एलेक्स की बात करेंगे, सात विकेट इन्होंने निकाले हैं दोस्तों। और लास्ट यहाँ पे आर्थर की बात किया जाए तो इनको छह विकेट मिला है, देख सकते हैं ये भी काफी बढ़िया गेंदबाजी करेंगे। और देखो लास्ट के जो यहाँ पे आप यहाँ पे दोस्तों पांच से छह खिलाड़ी आप देख रहे हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बॉलर है दोस्तों इस टीम इस टीम की तरफ से। और यहाँ पे आपको सात खिलाड़ी को लेना होगा यहाँ पे इंग्लैंड इलेवन की टीम से, और आंख बंद करके आप ले सकते हैं, जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग टीम है दोस्तों। और 95% चांसेस यही यही मुकाबला जो है इंग्लैंड इलेवन की टीम अपने नाम करेंगे। बाकी स्पेन की बात करते हैं, स्पेन की टीम की बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पे जो एक मैच हुआ इसमें अगर आप देखोगे तो ओपन किए थे आशीष अहमद, और मैंने आपको कहा भी था पहले मैच में कि ओपन करेंगे, और देख सकते हैं ओपन भी किया, हालांकि नहीं चला वो अलग बात है, दो रन पे आउट हो गया दोस्तों। यहाँ पे टोटल देखोगे एक सौ सत्तर रन स्कोर करा है दोस्तों, एज ए बैट्समैन ले सकते हैं जो आज भी आपको ओपन करते हुए दिखेंगे। बाकी कुलदीप लाल की बात करेंगे तो इनका भी आज का दिन कुछ खास रहा नहीं, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से फ्लॉप रहे थे। लेकिन अगर अभी तक इन इसके सीरीज में देखोगे जो कि ईसीसी टी टेन के ईसीएस सॉरी ईसीसी के सीरीज का जो ये मैच था, जिसमें से अगर आप देखेंगे एक सौ सत्तर एक सौ सत्तर रन स्कोर करा और बारह विकेट इन्होंने निकाले हैं। तो बैटिंग और बॉलिंग दोनों से इनका स्टेट्स काफ़ी बेटर है, इस वजह से वाइस कैप्टनसी के लिए भी काफ़ी लोग इनको ट्राई कर रहे हैं। अगर आप लेना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं। बाकी पोल की बात करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं छः नंबर पर बल्लेबाजी किए थे और ग्यारह रन इन्होंने अभी तक टोटल स्कोर करा है। आज के मैच में दो रन स्कोर रहा इनका, यहाँ पे छह विकेट निकाले अभी तक टोटल इस सीरीज में। बाकी आज देखोगे तो बैटिंग बॉलिंग दोनों से फ्लॉप रहे थे। वहीं इनके बारे में बात करें, सेकंड राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए दो रन बनाए थे, और मैंने आपको पहले भी कहा था सेकंड राउंड पे बल्लेबाजी करेंगे और बिल्कुल सही गया ये। और टोटल देखोगे 64 रन अभी तक इस सीरीज में इन्होंने स्कोर करा है। यासिर अली की बात करेंगे, फर्स्ट राउंड का बल्लेबाज है, टोटल इन्होंने 61 रन स्कोर करा है, एक विकेट निकाले हैं दोस्तों। ये फर्स्ट राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे, लेकिन अभी आज के मैच की बात करेंगे तो नहीं खेलते हुए नजर आए थे, ये चीज़ ध्यान में रखना।
बाकी अगर हाइडर के बारे में बात करेंगे, दो विकेट इन्होंने टोटल निकाले हैं और अभी तक देखोगे इन्होंने दोस्तों तो अभी तक टोटल इन्होंने अट्ठाईस रन बनाए हैं, दस विकेट निकाले हैं। आज के दिन के अगर यहाँ पे विकेट जोड़ दिया जाए इसमें तो आप समझ सकते हैं कि अभी बारह विकेट निकाल चुके हैं। देखो ये टीम के काफ़ी बढ़िया गेंदबाज है और आप एज ए बॉलर इनको ट्राई कर सकते हैं, जो आपको कंफर्म दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। बाकी जैक परमान की बात करेंगे, टीम का फर्स्ट उनका बल्लेबाज है, यहाँ पे चार रन बनाए थे, पहले मैच में फ्लॉप था, फिर यहाँ पे बॉलिंग से टोटल 184 रन स्कोर करा है और फोर्थ राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं दोस्तों, लेकिन आज फ्लॉप रहे थे। आज का दिन की अगर बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे तो SPA की टीम का कुछ खास नहीं था, सारे प्लेयर्स लगभग फ्लॉप चले थे। वहीं राजा अदिल की बात करेंगे तो यहाँ पे एक रन बना के तीन विकेट निकाले हैं ये। वही हमजा की बात किया जाए दोस्तों, यहाँ पे तीन नंबर पे बल्लेबाजी करते हुए एक रन बनाए। टोटल देखेंगे तो दो सौ छब्बीस रन स्कोर करा और एक विकेट निकाला है। टीम का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, लेकिन आज देखोगे तो इन्होंने एक तीन नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए नजर आए थे। थोड़ा सा इनका बैटिंग ऑर्डर चेंज हुआ है। वही अतीब की बात करेंगे तो एक विकेट निकाला है आज और टोटल देखोगे तो नौ विकेट अभी तक इस सीरीज में निकाले हैं। वही आज़ाद भट्ट की बात किया जाए दोस्तों तो फोर्थ राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए इन्होंने देख सकते हैं कि आज छह रन बनाए थे, तो टोटल देखोगे 61 इस सीरीज में बनाए हैं। और रवि पॉल जो कि फिफ्थ राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए आज बैटिंग से फ्लॉप थे, बॉलिंग से भी कुछ खास रिकॉर्ड रहा नहीं है। और यहाँ पे बात करेंगे नेक्स्ट खिलाड़ी के बारे में, हुसैन के बारे में, जो कि पंत यहाँ पे सत्रह रन खर्च किए थे, इसमें एक विकेट आज इनको मिला है। तो दोस्तों ये था जानकारी इस मैच से रिलेटेड, जो कि अभी तक दोनों ही टीम ने परफॉर्म किया, दोनों ही टीम के प्लेयर्स ने परफॉर्म किया है बैटिंग ऑर्डर के साथ। बाकी दोस्तों सारे खिलाड़ियों को देखते हुए मैंने आपके लिए एक बेस्ट टीम तैयार किया है, तो चलिए उस टीम की ओर आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जिसने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है दोस्तों लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर करना। बाकी चलिए हम लोग इसके बेसिस पे एक बेहतरीन टीम की ओर बढ़ते हैं। सबसे पहले दोस्तों शुरुआत करेंगे हम लोग विकेट कीपर से। देखो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इंग्लैंड इलेवन के टीम की तरफ से ये मोस्ट हाई इंपॉर्टेंट विकल्प रहने वाला है। अगर आप यहाँ पे देखोगे दोस्तों तो क्रेडिट इशू बहुत ज़्यादा आने वाला है, तो क्रेडिट प्रॉब्लम को आपको समझ के यहाँ पे टीम क्रिएट करना होगा। ए अहमद भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन यहाँ पे एक ही विकेट कीपर को मैं अपने टीम में ट्राई करूंगा जो ये फ्लॉप रहे थे। और इस SPA के जितने के भी कम चांसेस है तो आपको ये चीज़ सोच के चलना होगा कि सात खिलाड़ी आपको इंग्लैंड इलेवन की टीम से कवर करना है। तो पहला यहाँ पे इनको ट्राई करेंगे, बहुत ही हार्ड हिटर बल्लेबाज है। बैटिंग की बात करेंगे तो SPA की टीम की तरफ से एच सलीम को लेना होगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। अभी तक इस सीरीज में देखोगे तो काफी बढ़िया परफॉर्म किया है, भले ही आज के दिन का पहला मैच में ये बंदा फ्लॉप रहा है। बाकी अगर देखोगे इंग्लैंड इलेवन की टीम की तरफ से दोनों के दोनों हाई इंपॉर्टेंट है। बाकी का स्टेट्स यहाँ पे कुछ खास नहीं है। जय परमान को लेना चाहते हो तो ये भी काफी बढ़िया खेल सकते हैं। टी वन को अगर आप लेना चाहोगे तो जीएल में आप ले सकते हो। बाकी ऑलराउंडर की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे चार ऑलराउंडर खिलाड़ी आपके टीम में होना जरूरी है, जिसमें से इंग्लैंड इलेवन के टीम के दो खिलाड़ी को मैंने ट्राई किया हुआ है, जो कि ये भी बहुत ही शानदार गेंदबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं। इस सीरीज में सबसे अगर देखोगे हाईएस्ट यहाँ पे विकेट टेकर बॉलर रहे हैं इंग्लैंड इलेवन के टीम की तरफ से। बाकी एरिस्टन को लेते हुए चलेंगे, ये भी बहुत ही यहाँ पे सुपर खिलाड़ी है।
बाकी एम अहमद को लेते हुए चलेंगे, ये भी बहुत ही शानदार खिलाड़ी है दोस्तों। के लाल को लेंगे, ये भी बहुत ही शानदार खेलते हुए नजर आएंगे। देखो यहाँ पे के लाल भले आज के दिन में नहीं चला है, लेकिन इस सीरीज के अगर परफॉर्मेंस देखोगे तो काफ़ी बेटर रहा है। थोड़ा सा आपको यहाँ पे रिसेंट के मैचेस को भी देख के टीम क्रिएट करना होगा। बाकी अगर इन दोनों की बात करेंगे तो जीएल में आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। लेकिन बॉलिंग की बात करेंगे तो दोस्तों मैंने ती, यहाँ पे तीन बॉलर को ले रखा है। जेड हैडर जो कि आपको कंप्लीट आपको ये दो बार गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। आर एडवर्ड्स भी पूरे दो बार गेंदबाजी करेंगे। ए रसल की बात करेंगे तो भी टीम के काफी बढ़िया गेंदबाज है, एज ए बॉलर लेना जरूर रहेगा, बहुत ही शानदार गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों। टीम के काफी मेन गेंदबाज है, आप ले सकते हैं। बाकी देखोगे तो कुछ खास है नहीं, अगर एक, एक और साल को लेना चाहते हो तो जीएल में ट्राई कर सकते हैं। अगर कैप्टनसी की बात करेंगे दोस्तों तो कैप्टनसी के लिए मैंने यहाँ पे के लाल को फिलहाल ट्राई किया हुआ है। याद रखना ये चेंज हो सकता है। अगर यहाँ पे आप यहाँ पे इनको भी लेना चाहते हैं, ये भी काफ़ी बढ़िया बल्लेबाजी करते हुए दिख जाएंगे। और अगर आप यहाँ पे इंग्लैंड इलेवन की टीम की तरफ से फिर इसको ट्राई करना चाहते हैं जो काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे दोस्तों, तो आप ट्राई कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल के लाल को ट्राई करेंगे और वाइस कैप्टनसी के लिए इनको अपने टीम में ट्राई कर रहे हैं। तो दोस्तों इस टीम को आप सेव करके रख लें। यहाँ पे अगर कोई भी चेंजेस होता है तो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।